तो आज हम लोग बनाएंगे किस पगड़ से साउंड के जरीए हम लोग किसी भी ग्लास को तोड़ सकते हैं मतलब इस पर कितना frequency होगा, sound का volume कितना होगा, सब कुछ आपको इस वीडियो में मिल जाएगा तो इसको किस पगड़ से बनात है घर पे, वो आज हम लोग सीखेंगे, तो चलिए देखते हैं आज के वीडियो तो ग्लास को अगर तोड़ना है तो सबसे पहले हम लोग को, इसका जो sound है, उसको adjust करना परेगा तो sound के लिए हम लोग एक speaker को ले लेंगे, जैसी कि इस पगड़ के एक speaker ले लेंगे speaker पे हम लोग जो sound डालेंगे, sound का quality होगा, वो होगा 556 hertz का होगा sound ठीक है, तो यह जो 556 का hertz है, उसको हम लोग amplify से बनाएंगे, और इस पर हम लोग frequency डालेंगे, जो frequency होगा 105, तो यह frequency जो है, वो frequency sound का frequency होगा, उसी frequency को हम लोग बनाएंगे 80 मेगा से, ठीक है, तो 80 मेगा से हम लोग इसका frequency बनाएंगे, बनाने के बाद यह frequency हम लोग इस पर डालेंगे, मतलब amplify पे डालेंगे, तो amplify का जो बोलेंगे, उसको एड़जस्ट करके हम लोग 556 hertz पे डालेंगे, इसका sound, बोलेंगे, डालने पर इस पर output होगा, 556 से output होगा, और 105 का जो की frequency इस पर output होगा, होने के बाद जो बाइबरेट होगा उसी बाइबरेट ग्लास पर अगर लगेगा तो ग्लास बाइबरेट होने लगेगा ज्यादा बाइबरेट होने पर ग्लास तूट जाता है तो अभी चलिए इसी सार्किट को यूज करके हम लोग ये सार्किट बनाते हैं आज तो आभी तो आपने देखा है स्पीकर को कैसे बनाया है किस पकर्षा ने स्पीकर को फीट किया है तो स्पीकर के चारो तरफ एक पैपर होगा और पैपर के मीडियल पर एक होल होगा जिस होल से जितना साउंड है वो साउंड इसी होल से निकलेगा मतलब फ्रिक्वेंसी और भी ज़्यादा हो जाएगा तो इसी के बज़े से ये फ्रिक्वेंसी ज़्यादा होने पर ये ग्लास तोड़ता है तो इसका जो जो amplifier है अभी हम लोग amplifier circuit को बनाएंगे बनाने के बाद इस पर frequency अलग से डालेंगे तो पहले हम लोग amplifier circuit को बनाते हैं उसके बाद दूसरा circuit आपको दिखाएंगे कि पुम बनाद आपके जदो से उसके अभी हम झाहेंme बनाने के रρι्म से इसकाएंगे को बनाने के बनाते हैं कि आपके बनाद एम खर सोय से अब मीरी हम धर के उाज को तो आपी तो अपने देखा हैं एम्प्लिफायर सार्किट को किस पर कर से बनाते हैं तो अभी हम लोग इसी एम्प्लिफायर सार्किट पर जो कि फ्रिक्वेंसी डालेंगे कौन सा फ्रिक्वेंसी होगा वो हम लोग माइक्रो कॉन्टोलर पर डाल देंगे प्रॉग्रामिंग करके वो ही फ्रिक्वेंसी आउटपुट होगा और यह जो एम्प्लिफायर है एम्प्लिफायर के जरीए इसी फ्रिक्वेंसी को ज़ाधा करके स्पीकर के बेज़ जेगा ठीक है तो आप ही चलिए circuit को हम लोग बनाते हैं जो कि amplifier कर circuit को ठीक है आप चाहिए तो Arduino से भी कर सकते हैं तो चलिए circuit को पहले हम लोग बनाते हैं तो आप ही देखा है अपने किस पकट से सभी को एक साथ हमने फिट्रिंग कर दिया है अभी हम लोग इसको टेस्ट करेंगी तो इसका टेस्ट करने के लिए पाउर देना होगा तो जिस पर हम लोग 12 प्रोबाइट करेंगे करने के बाद इसका जो ऑद साउंड होगा वही साउंड आंड़ को टोरेंगे तो चलिए टेस्ट करेंगınız तो अभी आप लोग देख सकते हैं यह पे मैंने स्पीकर को फिट कर दिया है और ईस पर से साउंड निकलेगा निकालने के बाद इस पर frequency इसमें लगेगा और यह तूट जाएगा तो अभी हम लोग टेस्ट करेंगे उलार बाद रादपास्ट करेंगे सबयत्ति कर दो कर दो तो देखा अपने किस परकर से आसानी से एक ग्लास को आम लोग आसानी से साउन के जरीए तोड़ सकते हैं अगरे वीडियो का चलागा तो लाइक जरू केज़ेगा और अपने दस्तों जरू केज़ेगा अज के लिए थेंकियों स्तों बाइ प्लेशा है आए कर दो कर दो वो कर दो कर दोड़ कि ए दो आज सकते हैं